हेलो फ्रेंड, मैं अपने चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज फिर से मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेके आया हूँ। जो वीडियो है वो पौधों की कटिंग से बारे में है कि इनकी जो कटिंग है थाई apple बेर की वो कब करनी चाहिए। तो सीधी सी बात है कि यदि थाई apple बेर ज़मीन में है, जैसे मिट्टी वाली ज़मीन है जहाँ पर नमी रहती है, पानी की इतनी ज़्यादा कमी नहीं रहती है, तो वहाँ पर जो कटिंग है वो लगभग अप्रैल में या फिर 10 से 12 अप्रैल के लगभग करनी चाहिए, यानी अप्रैल में कर देनी चाहिए, मार्च में कटिंग नहीं करनी चाहिए। 10 से 15 अप्रैल के लगभग आप है कटिंग है वो कर सकते हो। और यदि ऐसी ज़मीन है जहाँ पर रेत है, जैसे डिजर्ट है, रेगिस्तान है, तो वहाँ पर कटिंग है वो कम से कम मार्च में कर देनी चाहिए, यानी मार्च ख़त्म होने से पहले पहले कर देनी चाहिए। 20 से 22 मार्च के लगभग है वो कटिंग है वो शाम करके कर देनी चाहिए। तो हमने जो कटिंग है वो कर दी है, मार्च में कर दी है, क्योंकि जो ये फार्म है वो है वो रेगिस्तान में लगा हुआ है, इसलिए हमने कटिंग है वो जल्दी कर दी मार्च में। तो इससे क्या होता है कि आगे जो गर्मियाँ आती है तो गर्मियों में जो पौधों की ये नई जो कोम्पल निकलती है, नई टहनियाँ निकलती है, वो ख़राब नहीं होती है गर्मी से। और यदि जितनी लेट करते हैं हम, जैसे अप्रैल के लगभग करते हैं, तो उसके बाद जो गर्मी पड़ती है तो गर्मी से टहनियाँ ख़राब होने की समस्या आने लगती है। इसलिए मार्च में लगभग कटिंग कर देनी चाहिए जहाँ पर रेतीली भूमि है। और यदि मिट्टी लगती है कहीं पर काली लाल या कोई और, और जहाँ पर पानी की कमी नहीं है, फुल पानी है, तो वहाँ पर लगभग अप्रैल में है वो कटिंग है इन पौधों की करनी चाहिए। अभी आप देख सकते हो हमने कटिंग कर दी है और ये क्यारियाँ भी बना दी है, ये डोली निकाली हुई है, डोली बोलते हैं इनको, तो ये निकाल दी और ये खाई बनाई हुई है, इसमें पानी छोड़ देते हैं। अभी पानी छोड़ के कटिंग करके और खाद वगैरह डाल के इनको छोड़ रखा है, कम से कम एक डेढ़ महीने तक ऐसे ही चलेगा ये। उसके बाद यदि पानी की आवश्यकता होगी तो पानी इनको देंगे। तो और कोई सवाल हो आपको तो कमेंट के ज़रिए पूछ सकते हैं, और मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। Thank you friend.